नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका वृषभ राशि वालों saptahik Rashifal 16 January से 22 जनवरी का वक्त आपके लिए कैसा रहेगा। देखिए, करियर में धन आने के प्रबल संभावना है, नई शुरुआत आप कर सकते हैं और अनावश्यक बस विवाद में नहीं जाना है। शुरुआत में कार्य क्षेत्र में जो शत्रु विरोधी हैं थोड़ा एक्टिव रहेंगे, लक्ष्य से भटकाने का प्रयास करेंगे, इसलिए आपको अपने कार्य पर पूरा फोकस बनाए रखना है और काम को पूरा करने के लिए थोड़ा मेहनत और प्रयास की भी आवश्यकता आपको होगी। हालांकि जैसे इस सप्ताह के मध्य में थोड़ा खर्च बढ़ेगा। परिवार में किसी के साथ कोई बात को लेकर बहस ना हो। हालांकि किसी की भी गलती में अपनी टांग बिल्कुल भी ना अड़ाएं। कोर्ट कचहरी जैसी चीज़ों से बाहर ही रहे तो ज़्यादा अच्छा है। जो व्यापारी भाई हैं, लेन देन में बहुत सावधानी रखिएगा और थोड़ा अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखिएगा। हालांकि नई शुरुआत होने के करियर में योग है, लेकिन कि आज इस समय जो है, इस सप्ताह आपके जो भी रुके हुए कार्य हैं, अगर आप प्रयास करेंगे तो आपके रुके हुए कार्य बनने के भी योग हैं। बस छोटी-छोटी बातों में तनाव मत पालें। नई शुरुआत से पहले उथल-पुथल या अस्थिरता हल्की फुल्की हो सकती है। शांत रहिए, धैर्य रखिए। बड़े बदलाव सामने हैं, धीरे धीरे ही सही पर आपके कार्य आगे बढ़ रहे हैं। और परिवार में महिलाएं दबंग हो सकती हैं, आपको किसी से दूरी बनानी पड़ सकती है, इसके लिए आप तैयार रहें। धन के खर्चों में थोड़ा सा कंट्रोल करने की भी इस समय आवश्यकता रहेगी और अपने बारे में और अधिक सीखने के बारे में आपको ज़रूरत है। और दूसरा, नई रुचि आप सीखना चाहेंगे, नई रुचियों में आपका ध्यान जाएगा। रोमांटिक साझेदारी में, खासकर लव रिलेशनशिप में फिर से जुड़ने का ये वक्त है। एक दूसरे के लिए समय आप निकालेंगे, कितना प्रवाह करते हैं, कितना महत्व देते हैं। हालांकि मानसिक स्वास्थ्य को भी प्राथमिकता दीजिएगा शारीरिक स्वास्थ्य के साथ साथ। दूसरा, इसमें आप ज़्यादा परिश्रम कर रहे हैं, ज़्यादा भाग दौड़ है, इसलिए अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। परिवार में कोई मांगलिक उत्सव होने के योग बनेंगे, मित्र का सपोर्ट मिलेगा। उत्तरार्ध में कोई बड़ा आर्थिक निर्णय आप ले सकते हैं। स्वयं के लिए भूमि, भवन, वाहन वगैरह आप लेने के भी योग हैं। किसी लंबी दूरी की यात्रा पर जाने के योग हैं। हालांकि पारिवारिक समस्याओं में कमी आएगी। नौकरी करते हैं, सोच विचार करके कार्य करने का ये वक्त है। लेकिन अगर हम सिर्फ 16 जनवरी की बात करें तो देखिए, तली भुनी चीज़ों से ज़रा दूर रहिएगा, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। थोड़ा मानसिक तनाव है, दिन भर लव की याद आएगी, देर शाम उनके साथ कॉल पे जुड़ सकते हैं। अहम लोगों से बातचीत करते समय आंख कान खुला रखें, कोई कीमती विचार आपको हाथ लग सकता है जो आगे लाभ देगा। और याद रखें, इस समय जैसे ध्यान रखना है आपको स्वास्थ्य का, खान पान का भी ध्यान रखना है और करियर में आगे बढ़ने का प्रयास करें, क्योंकि ये वक्त आपके लिए लाभकारी है। ओवरऑल अगर हम बात करें तो इस समय जो लोग लव रिलेशनशिप में हैं, किसी खास के प्रति भावनाएं बढ़ेंगी, लेकिन हर किसी से बात लव के बारे में ना करें, खुलकर दिल की बातें हर किसी से साझा ना करें, इस बात का ध्यान रखिएगा। और ओवरऑल धन खर्च कहाँ हो रहा है इस पर आपको पूरी तरह नज़र बनाए रखना है, आँख कान खोल कर रखें। अपनी सुख सुविधाओं से ज़्यादा अपनों के सुख सुविधाओं पर आप ध्यान देंगे। परिवार में चल रही कई परिस्थितियों के बारे में आप आपको पता चलेगा जिस चीज़ से आप अनजान थे। दसवें भाव में शनि होने के कारण करियर में खूब वृद्धि होगा और इसमें अच्छी से देख समझकर आगे बढ़ें। जो लोग जॉब करते हैं, उच्चाधिकारी सीनियर से बातचीत करते समय आप शांत रहें, उनकी बातों को ध्यान से सुनें और बेहतर प्रदर्शन करें, क्योंकि सफलता प्राप्ति की प्रबल संभावना है। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बहुत अच्छा वक्त है, बहुत हद हद तक आप बढ़िया कर पाएंगे, आप ज़बरदस्त प्रदर्शन करेंगे, सफलता प्राप्त होगा। कठिन समय में भी आप बढ़िया कर रहे हैं, आप प्रेरित हैं, तो कुल मिलाकर समय अनुकूल चल रहा है। बस आपको रोज नमः शिवाय का जप करना है या फिर आप ओम शं शनैश्चराय नमः इस मंत्र का शाम के समय पांच बार जप कर लें तो उत्तम रहेगा आपके लिए। आपके पांचवें भाव में केतु है, तो दिनचर्या में दिन की शुरुआत जो है योगा एक्सरसाइज से जरूर कीजिएगा और हरी सब्जियों का सेवन करें ताकि आप स्वस्थ रहें। हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।